2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को देखते हुए विपक्षी दलों को एकजुट करने के लिए बनाया गया गठबंधन खटाई में पड़ता दिख रहा है, या यूँ कहें कि शुरू होते ही खत्म हो गया। तमाम बड़ी बड़ी डींगे हाँकने वाले नेता फुस होते जा रहे हैं। कांग्रेस से लेकर आम आदमी पार्टी तक और टीएमसी से लेकर जेडीयू तक, जिनका एकमात्र लक्ष्य भारत देश को तरक्की के रास्ते पर ले जाना नहीं, बल्कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हटाना है, ये बात किसी से छिपी नहीं है। लोकसभा चुनाव तो 2024 में है, लेकिन ताजा राजनीतिक घटनाक्रमों की वजह से हलचल अभी से मचनी शुरू हो गई है। यूपीए 2.0, जिसे आधिकारिक रूप से I.N.D.I.A के नाम से जाना जाता है, मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक खबर है कि दिल्ली में खत्म होने की कगार पर है। हालाँकि इसकी सफलता पर संदेह तो पहले से ही था, लेकिन इतनी जल्दी ये समाप्ति के कगार पर आ जाएगा ये सोचा नहीं था। अब बताइए, आपस में ही सिर फुटौवल करने वाले ये लोग चले हैं पीएम मोदी को चुनौती देने, और एकता ऐसी कि एक फूंक से ही भर भर आकर गिर पड़े। दरअसल दिल्ली में कुछ दिनों पहले I.N.D.I.A का झगड़ा Alka Lamba के एक बयान के बाद सार्वजनिक हुआ, जिसमें लांबा ने कहा था कि कांग्रेस दिल्ली की सभी सात सीटों पर लोकसभा का चुनाव लड़ेगी। फिर क्या था, इसके ठीक बाद आम आदमी पार्टी ने I.N.D.I.A गठबंधन को समय की बर्बादी बता दिया और फिर शुरू हुआ कांग्रेस का डैमेज कंट्रोल, जिसमें कांग्रेस ने कहा कि ऐसे मुद्दों पर बयान देने के लिए Alka Lamba अधिकृत नहीं है। अब भले ही कांग्रेस ने Alka Lamba के बयान से पल्ला झाड़ लिया हो, लेकिन गठबंधन के बारे में संदेह के बीज तो वो ही दिए हैं। वैसे भी ये याद रखिएगा, धुआँ वही होता है जहाँ आग होती है। इधर दूसरी तरफ Kejriwal के नेतृत्व में आम आदमी पार्टी ने यह स्पष्ट कर दिया था कि वो कांग्रेस के साथ गठबंधन बनाने पर विचार नहीं करेंगे जब तक कि कांग्रेस संसद में दिल्ली सेवा विधेयक की प्रस्तुति के दौरान स्पष्ट समर्थन प्रदान नहीं करती। इससे इतना तो समझ आ रहा है कि इसके जरिए गठबंधन के टूटने की राह तैयार होती दिख रही है। दरअसल आज की स्थिति में देश में विपक्षी दल महागठबंधन बनाकर साल 2024 के लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हराने के सपने देख रहा है। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या ये गठबंधन बच पाएगा जो बीजेपी के चाणक्य और मास्टरमाइंड कहे जाने वाले अमित शाह की नीति को मात देगा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता को किनारे कर देगा? इसका सीधा और सटीक जवाब है नहीं, क्योंकि महागठबंधन पूरी तरह से बिखरा नजर आ रहा है। दरअसल इस गठबंधन ने ये सोचने की जहमत ही नहीं उठाई कि उनका मुकाबला मोदी जैसे विकास पुरुष से है। ऐसी स्थिति में I.N.D.I.A गठबंधन Modi Ji को टक्कर देता हुआ तो दूर, पाला छूता हुआ भी नहीं दिखता है। ऐसी स्थिति में I.N.D.I.A गठबंधन Modi Ji को टक्कर देता हुआ तो दूर, पाला छूता हुआ भी नहीं दिखता। Bureau report, Kreately Media.